दोपहर के 12 बचे हसनपुर अम्रोहावे जनसभा को वो संबोधित करेंगे इसके बाद दोपहर के 2 बच कर 50 मिनट पर जनता कॉलिश बड़ाओ पर जनसभा को संबोधित करेंगे शाम के 4 बच कर 15 मिनट पर पुरानी चुंगी मेरट से घर्टा घर्ट तक रोड शो करेंगे आज मुख्यमंचरी यूग्याद इतनाथ इसके बाद मुरादाबाद से प्रत्याशी सर्वेश सिंग के घर पर भी वो जाएंगे और सर्वेश सिंग को बता दे कि उनकी हाट अटेक से मौध हो गई थी 20 अपरेल को दो पहर के डेड़ बचे मुख्यमंचरी यूग्याद इतनाथ आम रोहा में पहुँचेंगे जहां पर बोस्ता जनसभा को संबोधित करेंगे इसके बाद वो मुरादाबाद जाएंगे तो लगातार देखिए मुख्यमंचरी यूग्याद इतनाथ पर चार पर सार में जुटे हुए हैं और आज वो पश्मी यूपी के दोरे पर रहेंगे तमाम विशाल जनसभा को वो संबोधित भी करेंगे आज और जादा चौँ आनकारी के सास्त, हमारे साथ जुट गाए मजहर देखें आज आज मुख्यमंचरी यूग्याद इतनाथ का इविशाल जनसभा को संबोधित करने करने वाले हैं बिल्कुल देखिए मुख्यमंत्री योगी आदितनाच का आज ताबर तोर दोरा सबसे पहले वो अलग अलग राजियों में जाएंगे और ताबर तोर दोरे करेंगे और उसके बाद जो विशाल जंसभाएं हैं उन जंसभाओं को संबोधित भी कहेंगे अमरोहा जाएंगे उसके अलावा अमरोहा होने के बाद अपने रोडशो को संबोधित करेंगे और फिर मुरादाबाद में जो भारती जंतापार्टी के लोकसभा प्रत्यासी थे सरवेश कुमार की हिर्देगती रुकने से पिछले दिनों मौत हो गए थी उसके बाद वो उन संबोधित करेंगे और उसके बाद मुरादाबाद पहुंचेंगे मुरादाबाद पहुंचने के बाद सीम जो पिछले दिनों मुरादाबाद के भार्चपा के लोकसभा प्रत्यासी थे उनकी हिर्देगती रुकने से मौत हो गई थी उनके परिजनों से जाकर सीम मिलेंग बिल्कुल देखिए पश्चिवी यूपी जो है वहाँ पर जैन चौधरी का काफी दबजबा है जिसको लेकर आज मुख्यमंतरी योगिया दितनाथ पश्चिवी उतरप्रदेश पहुचेंगे और कहीं न कहीं जैन चौधरी के साथ एक मंच साजा करेंगे रहली को संबोधि जा सके और किस तरह से जो जनता है उसको अपनी जो योजनाए हैं उन तक पहुचाए जा सके इन समाम चीज़ों को लेकर आज मुख्यमंतरी योगिया दितनाथ पश्चि में उतरप्रदेश पहुचेंगे और कई जनसबाओं को संबोधित करेंगे इन जनसबाँ में आरेल में पहुचेंगे मुरादाबाद मुरादाबाद बे सर्वेश कुमार सिंग जिनकी हिर्देगती रुकने से बहुत हो गई ती सब्सक्राइब के भारती अंता पार्टी के वो प्रतियासी से उन से मुलाकात परिजन है उनके पास जाएंगे और उनके परिजनों से कहीं न कहीं मुलाकात करेंगे जी जी बिलकुल मैं जराप बने रहीगा हमारे साथ कि और देखे